अपना Forest act and policies में एक लगभग पचपन मिनट का वीडियो पहले हो चुका है, उसका अब देख लेते हैं सेकंड पार्ट। इस पूरे एक्ट एंड पॉलिसी जो अपनी यूनिट है इसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिस और जिससे कि आपके जो वीडियो है वो थोड़े बड़े ना हों और हर प्रॉपर जो अपना एक्ट या पॉलिसी है उस पर प्रॉपरली डिस्कस किया जा सके। जैसा कि उम्मीद है कि लगभग जो अदर पेपर हैं उनमें लगभग चार या पाँच क्वेश्चन ये एक्ट एंड पॉलिसीज से आते हैं, लेकिन राजस्थान वालों ने क्योंकि पूरी एक यूनिट डेडिकेटेड कर दी है तो हालांकि मेरा परसेप्शन तो यही है कि ऑलमोस्ट फाइव क्वेश्चन तक ही आएंगे या फाइव सिक्स मान लो, लेकिन अगर कहीं बाई चांस ज़्यादा आ जाते हैं तो ये लगभग दस तक क्वेश्चन आ सकते हैं हार्डली से। तो थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसे भी डिस्कस कर लेते हैं। इस वीडियो में अपन बेसिकली तीन एक्ट को डिस्कस करेंगे। एक तो है अपना नाइनटीन ट्वेंटी सेवन का एक्ट, दूसरा अपना फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट उन्नीस सौ अस्सी और तीसरा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। इसके साथ साथ क्या हुआ है कि जैसे अभी आपको तीन चैप्टर प्रोवाइड करवाए गए हैं, जो चैप्टर वाइज जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे उन्हें सब्जेक्ट वाइज यानी कि चैप्टर वाइज अरेंज करके आपको दे दिए गए हैं। उस टाइम पे जब उन्हें प्रिपेयर किया गया था तो ये जो एक्ट एंड पॉलिसीज़ का बाय फॉल्ट ये चैप्टर जो है ये छूट गया और इसके क्वेश्चन इधर उधर मतलब अदर सब्जेक्ट के साथ इंक्लूड हो गए। तो यहाँ पर यह भी कोशिश की गई है कि ये जो थर्टी सिक्स पेपर हैं इनके जो एमसीक्यू थे इनसे रिलेटेड इनको भी यहीं पर डिस्कस कर लिया जाए। तो ये जो ppt रहेगी इसकी जो आपको इसके जो डाउनलोड सेक्शन में आपको नीचे मिल जाएगी, तो इस ppt में जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपको प्रैक्टिस के लिए कर लेना। वो टोटल ये थर्टी सिक्स पेपर के सबको एक साथ निकाल के यहाँ दे दिया गया। अब यहाँ पर अपने ये जो नोट्स दिए गए हैं उसमें जो आपका यूनिट यानी कि चैप्टर थ्री है जिसमें फॉरेस्ट लॉज है उनके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं और फिर अपने जो एक्ट पे है उन पर डिस्कस करेंगे। अगर इंडियन Forest act की बात की जाए तो अभी तक अपने यहाँ पांच Forest act आ चुके हैं। पहला जो आया था वो था एटीन सिक्सटी फाइव को, जिसे कौन लेके आए थे? Brandes, doctor Brandes, Dietrich Brandes. क्यों लेके आए थे? क्योंकि उसी टाइम पर उन्होंने इंडियन फॉरेस्ट सर्विस स्टार्ट की थी। अब क्योंकि फॉरेस्ट सर्विस इस पूरे बड़े लेवल पर करने के लिए, पूरे नेशनल लेवल पर करने के लिए एक फ्रेमवर्क या बैकअप सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है और एक पूरे फ्रेमवर्क की ज़रूरत होती है, उसके लिए ये लेके आए थे एटीन सिक्सटी फाइव का Forest act. अब क्योंकि जब फर्स्ट टाइम आती है तो उसमें काफ़ी कमियां रह जाती हैं, तो बाद में उन्होंने एक दूसरा एक्ट लेके आया जिसे बोला गया इंडियन Forest act eighteen seventy eight. Seventy eight में फिर लेके आए, लेकिन अब के बाद ये सेवेंटी एट से गवर्न करते रहे। इसके बाद क्या हुआ, आपको फॉरेस्ट पॉलिसी आएगी एटीन नाइन्टी फोर में, इसके बाद कांग्रेस आ गई, फिर काफ़ी चीज़ें देश में बहुत कुछ चीज़ें हो चुकी थी, खासकर वर्ल्ड वार वन और टू हो चुका था, वर्ल्ड वार वन हो चुका था जो उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच में चला।
और उसी टाइम पे अपने यहाँ मिंटो मॉर्ले और मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म जैसी कंडीशन हो चुकी थी। तो देश की जो हवा है वो काफ़ी चेंज हो चुकी थी। तो अब ये देश को वही पुराने जो Forest act है उनसे गवर्न नहीं कर सकते। तो इसके लिए वो एक तीसरा एक्ट लेके आए जिसे बोला गया इंडियन Forest act 1927। क्योंकि ये एक टाइप से इंडियन Forest act का थर्ड एडिशन था, तो ये पहले दोनों एडिशन से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रोवाइज था। यानी कि ये इतना इम्प्रोवाइज है या इतना ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव, इतना ज़्यादा विस्तृत है कि आज तक, यानी कि जो हम 2020 में सांस ले रहे हैं, आज भी हमारे यहाँ ये 1927 का एक्ट ही चल रहा है। क्योंकि जो बाद में 1980 में एक जो कंजर्वेशन एक्ट आया था, ये ज़्यादा कुछ था नहीं, 5 सेक्शन का यानी कि 2 पेज का एक छोटा सा एक्ट आया था कंजर्वेशन एक्ट, जिसका पर्पज़ केवल यही था कि जो लैंड डाइवर्जन है, यानी कि जो फॉरेस्ट की ज़मीन है उसे नॉन Forestry पर्पज़ के लिए जो डाइवर्ट किया जा रहा है उसको रोका जा सके। और फिर अभी पिछले साल यानी कि 2019 में एक छोटा सा अमेंडमेंट एक्ट आया था। ये अमेंडमेंट एक्ट था क्या, इसमें एक फॉरेस्ट के साथ इशू था कि जो बम्बू था, क्योंकि बम्बू का काफ़ी वैल्यूएबल है, तो बम्बू को एज ए ट्री कंसीडर किया जाता था, उसको एज ए ग्रास कंसीडर कर दिया गया है, जिससे कि नेशनल बम्बू मिशन को एक बूस्टअप मिल सके या नॉर्थ ईस्ट से जो इंडिया है उनकी जो इकोनॉमी है उसको सपोर्ट मिल सके। तो इस टाइप से अभी बेसिकली अपने यहाँ 5 एक्ट आए हैं। एक छः छठवां एक्ट मैं और बता देता हूँ, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक फुल लेंथ, क्योंकि ये 1927 का एक्ट है, हम पूरा देश अभी तक इसी से गवर्न हो रहा है। 27 मतलब ये समझ लो कि लगभग 93 इयर्स हो चुके हैं। देश में काफ़ी चीज़ें बदल चुकी हैं और अभी तक हम पुरानी चीज़ों से चल रहे हैं। तो जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो एक ड्राफ्ट लेके आई है, 2019 का ही एक्ट है एक्चुअल में, वो भी इंडियन Forest act 1929 के नाम से ही चल रहा है, लेकिन वो केवल ड्राफ्ट फॉर्म में है, अगले 3-4 साल में वो फाइनल हो जाएगा। तो वो भी कोई अमेंडमेंट ना होकर के बिल्कुल पूरा फुल लेंथ एक्ट रहेगा और जो 1927 के एक्ट को रिप्लेस कर देगा। वो अपने लिए डिस्कस का कोई मुद्दा है नहीं, बस एक ड्राफ्ट आया हुआ है। यहाँ इस वीडियो में अपन डिस्कस जो करेंगे वो 1927 के एक्ट को करेंगे और 1980 के एक्ट को करेंगे। तो इस पे जाने से पहले एक तो सिंपल सा क्वेश्चन देख लेते हैं कि जैसे इन्होंने पूछा कि फर्स्ट इंडियन फॉरेस्ट जो एक्ट है वो कब आया, यानी कि कब एक्टिव हुआ। तो फर्स्ट कब आया, वो आया अपना 1865 में। इसके बाद दूसरा कब आया था, 1878 में। तीसरा आया था 1927 में। तो ये 1927 ये तीसरा वाला यहाँ पर ये थर्ड वाला दे रखा है उन्होंने और ये अपना आंसर आया ये। ओके, अब अपन चलते हैं अपने 1927 वाले एक्ट पे।
देखो, कोई भी एक्ट है, पहले तो आपको एक्ट के बारे में बेसिक समझना होगा कि जैसे आपके सब्जेक्ट होते हैं तो सब्जेक्ट यानी कि जैसे सिल्वीकल्चर है तो आपके सिल्वीकल्चर में क्या होगी, थ्योरी बहुत बड़ी होती है, बहुत सारी चीज़ें कवर की जाती हैं। तो आपको अगर सबकी सब एक साथ बूम कर दी जाए, यानी कि उनका अरेंज सिस्टमेटिक नहीं हो, तो आपका दिमाग का दही हो जाता है। तो क्या करते हैं, सिल्वीकल्चर को जैसे आपके चैप्टर में डिवाइड किया गया है, चैप्टर वन से लेकर शायद बीस या इक्कीस के समथिंग चैप्टर है। तो वैसे ही यहाँ पर भी जो एक्ट बनाए जाते हैं, ये केवल यही Forest act नहीं, सभी के सभी जो एक्ट होते हैं उन्हें भी इसी टाइप से चैप्टर में डिवाइड कर लिए जाते हैं। अगर एक्ट जो है थोड़ा बड़ा है तो उसे चैप्टर में कर देते हैं। अब जैसे फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट दो पेज का है तो उसमें कौन से चैप्टर बना पाएंगे, तो यहाँ पर इस टाइप से आप उन चैप्टर में डिवाइड कर लेते हैं। यानी कि करते क्या है, पूरे एक्ट के जो प्रोविजंस हैं उन्हें की number one, number two, number three के इस टाइप से चलते रहते हैं। पूरी शुरुआत होती है और लास्ट तक चलते रहेंगे और उन्हें कुछ चैप्टर में रख देंगे। और इनको एक बात और रखा जाता है कि ये जो चैप्टर है उनके पर्टिकुलर नाम दिए जाते हैं। अब आपको करना क्या है यहाँ, पहला तो यह है कि ये जो चैप्टर हैं किसी एक्ट के, तो केवल उन्हीं की याद रखने हैं जिनका मैं बताऊं। आपको याद ये रखना है कि इस एक्ट में यानी कि नाइनटीन ट्वेंटी सेवन के एक्ट में कितने चैप्टर हैं, तो उसे याद रख लेना है। ये जो सेक्शन है इसे याद नहीं रखना है। इसको क्यों नहीं याद रखना है, क्योंकि जैसे कि ये सेक्शन थ्री है, कभी इसमें अमेंडमेंट हुआ और सेक्शन थ्री ए बीच में कोई जुड़ गया, तो वो सेक्शन थ्री ए भले ही जुड़ा लेकिन वो एक अलग सेक्शन है, थ्री नहीं है, वो थ्री ए बिल्कुल अलग सेक्शन है, तो उसका भी काउंटिंग होगी। तो ये जो सेक्शन है ये जब एक्ट बना होगा तब तो वो सही होंगे, बाद में बहुत सारे सेक्शन इनके डिलीट कर दिए जाते हैं, बहुत सारे नए जोड़ दिए जाते हैं, तो इतना गंदगी होती है उसके बीच में कि किसी को समझ में नहीं आता कि एक्चुअल में कितने सेक्शन हैं। तो ये क्वेश्चन कभी पूछा ही नहीं जाता कि इंडियन Forest act नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में या कोई भी एक्ट हो उसमें टोटल कितने सेक्शन हैं, जब तक कि जैसे कंजर्वेशन ना हो जिसमें दो पे, पेज का है और पांच सेक्शन सबको पता है और कोई घटे नहीं, अदरवाइज इनमें कोई पूछेगा नहीं तुमसे कि कितने सेक्शन हैं। चैप्टर के साथ भी यही होता है, चैप्टर भी कई बार आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन क्योंकि चैप्टर एक बड़ा होता है तो ज़्यादातर चैप्टर नहीं हटते हैं। तो केवल वाइल्ड लाइफ वाले एक्ट को छोड़ दो तो रिमेनिंग के चैप्टर ऑलमोस्ट सेम ही रहे हैं। तो बस चैप्टर याद रख लो कि कौन से हैं, कितने चैप्टर हैं, नंबर ऑफ चैप्टर। और सेकंड थिंग आपको याद रखना है कि किस चैप्टर का क्या नाम है, क्योंकि ये जैसे मैंने बोला कि चैप्टर कितने हैं, अगर आपसे पूछ ले इंडियन Forest act नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में कितने चैप्टर हैं, वो टीचर से गलती हो सकती है क्योंकि कोई सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में केस थोड़ी लड़ने बैठा है वहाँ। तो आई मीन टीचर है वो लॉयर नहीं है, वो टीचर है। तो टीचरों को थोड़ा एक डर रहता है कि हो सकता है कि वो कहीं गलत पूछ ले, तो उन्होंने एक सिंपल से तरीके निकाल रखे हैं कि जो चैप्टर है उसका नाम पूछ लो।
चैप्टर तो पता ही है उन्हें, इसका नाम पूछ लो तो जो भी है आ ही जाएगा वो। नंबर ऑफ चैप्टर्स में गड़बड़ नहीं होता है, उसमें गड़बड़ हो सकता है, इसमें गड़बड़ नहीं होगा। दूसरा वो पूछ सकते हैं कि किस सेक्शन में क्या होता है, लेकिन ये किस सेक्शन में क्या होता है इस टाइप के जो सेक्शनल क्वेश्चन है वो भी एक लिमिट है, वो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं आते हैं क्योंकि वही दिक्कत है। जैसे नंबर ऑफ सेक्शन फिक्स नहीं है, वैसे ही ये जो किताब लेके बैठे है जो इनने इंटरनेट से जो एक्ट डाउनलोड कर रखा है, फॉर एग्जांपल अगर आप इंटरनेट पर अभी भी चले जाओगे और 1927 का जो एक्ट डाउनलोड करोगे, देर इज पॉसिबल कि वो 20 साल पुराना वाला डाउनलोड हो जाए। गवर्नमेंट की वेबसाइट पर भी कई पुराने एक्ट डाउनलोड हो जाते हैं, तो उसका रिजल्ट ये होता है कि कन्फ्यूजन होता है कि जो क्वेश्चन वो पूछ रहे हैं वो सही है नहीं है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा डिटेल में कभी घुसते नहीं हैं। और इस बात को आपको कैसे सही समझ में आ जाएगी कि जब पिछले 35 पेपर, जब इसके Forest act के ये 1927 एक्ट के बाद आप पिछले 35 पेपर के जब क्वेश्चन देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि क्यों क्वेश्चन वो इतने डीप में नहीं गए हैं, कोई गया ही नहीं है अभी तक। अब स्टार्ट करते हैं अपना पहला एक्ट 1927। तो सबसे पहले तो अपना आएगा पहला चैप्टर। अक्सर जो एक्ट्स होते हैं उनका जो पहला चैप्टर होता है उसको बोलते हैं प्रिलिमिनरी। ज़्यादातर सभी में ऑलमोस्ट में से प्रिलिमिनरी बोला जाता है। और ये जो पहला चैप्टर है इसमें यूजुअली दो सेक्शन रखे जाते हैं, सेक्शन वन और सेक्शन टू। ये जो सेक्शन वन है इसमें तीन बातों के बारे में डिस्कस किया जाता है। एक तो यह है कि इस एक्ट का नाम क्या होगा, दूसरा ये एक्ट देश के किस पार्ट पे लागू होगा, और तीसरा होता है कि ये कब से लागू माना जाएगा। तो उसमें तीसरे में कंडीशन लिखा होता है कि ये जिस दिन नोटिफाई हो गया उस दिन से ये अप्लाई हो गया। या फिर सपोज ये पहले अगर ऑर्डिनेंस हो कोई एक्ट और ऑर्डिनेंस को रिप्लेस कर रहा हो तो फिर वो ऑर्डिनेंस की डेट दे देते हैं। तो इस टाइप से पहले सेक्शन के तीन सब सेक्शन होते हैं, उनको ये डिस्कस कर लेते हैं। तो ये अपने लिए मुद्दा रहता ही नहीं है कभी, बस अपने लिए एक ही पॉइंट रहता है कि ये किस पे होगा, तो ये होल इंडिया रहेगा। क्योंकि देखो जो एक्ट्स थे उनमें कई बार ऐसा लिखा होता है कि whole India except Jammu and Kashmir, तो अब ना रहा जम्मू ना कश्मीर, तो उसका कोई इशू ही नहीं है अपने लिए। तो सीधी सीधी सी बात है कि अपने एक्ट जो है वो होल इंडिया के लिए है, वाइल्ड लाइफ के लिए नहीं है, ध्यान रखना। ये Forest act की बोल, जहाँ कोई एक्सेप्शन आएगा वहाँ आपको स्पेसिफिकली बता दिया जाएगा। और इसका जो सेकंड सेक्शन होता है उसमें आती है डेफिनेशन। ये ज़्यादातर एक्ट में कॉमन सा फ्रेमवर्क है, तो ये आपको याद रखने की ज़रूरत है नहीं। अब जो याद रखना है वो है अपना सेकंड चैप्टर। आपको याद रखना है कि सेकंड चैप्टर है उसका नाम है रिजर्व फॉरेस्ट। इसमें बोला गया है इसका जो सेक्शन थ्री है, सेक्शन थ्री स्टेट गवर्नमेंट को पावर देता है कि स्टेट गवर्नमेंट सेक्शन थ्री की पावर को यूज करके किसी भी एरिया को as a reserve forest declare कर सकता है।
ठीक है। और फिर ये डिक्लेयर जब करेगा तो फिर उसके लिए कैसे काम चलेगा, ये एरिया को डिक्लेयर कर देता है। पहले इसकी थोड़ी बेसिक चीज़ें समझ लो क्योंकि ये काफ़ी काम आएंगी। यहाँ पर देखो कहीं भी मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की नहीं बोल रहा हूँ, ये स्टेट गवर्नमेंट की ही बात कर रहा है। उसके पीछे एक रीज़न है। ये 1927 जो एक्ट था ये कहीं ना कहीं स्टेट को पावर दी गई थी, क्योंकि 35 के में तो ये फॉरेस्ट सब्जेक्ट ही ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यहाँ जो भी बात की जाएगी रिजर्व बनाना, विलेज बनाना, कोई भी प्रोटेक्शन यानी कि कोई भी फॉरेस्ट की बात की जाएगी वो स्टेट को डिनोट किया जाएगा, वहाँ कहीं भी सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं लिखा होगा। तो ये सभी के सभी काम कौन करेगा, स्टेट। इस बात को ध्यान रखें। तो यहाँ ये एक्ट बोलता है कि जो सेक्शन थ्री है उसके थ्रू स्टेट गवर्नमेंट कहीं किसी भी एरिया को जिसे वो समझती है कि यहाँ हमें संरक्षण या कंजर्वेशन की ज़रूरत है, वो उसे रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर देती, कर सकती है। तो रिजर्व फॉरेस्ट कौन करती है, स्टेट गवर्नमेंट। पहले टर्म याद रखो। दूसरा आपको याद रखना है कि रिजर्व फॉरेस्ट किस सेक्शन के अंडर डिक्लेयर किया जाता है, वो है सेक्शन नंबर थ्री। अब ये करती क्या है कि जब स्टेट गवर्नमेंट किसी एरिया को डिक्लेयर कर देती है तो वो निकालेगी स्टेट का जो गजट है उसमें। गजट में पब्लिश होने के बाद क्या होगा कि देखो रिजर्व फॉरेस्ट जो डिक्लेयर किया गया वो एरिया काफ़ी बड़ा होगा। हो सकता है वहाँ पर जो लोकल कम्युनिटी है उसकी कुछ ज़मीन हो या उसकी कुछ दावेदारी हो, उनकी कोई राइट हो। तो क्या किया जाता है कि वहाँ का जो कलेक्टर है, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है, वो फिर वहाँ एक्टिव हो जाता है और जो कलेक्टर है वो उसकी जो नोटिफिकेशन है उसको जगह जगह चिपका देगा, मतलब लोगों को बताएगा, उसकी स्प्रेड करेगा, जिससे लोगों को पता पड़ जाए कि ये एरिया फॉरेस्ट रिजर्व बन गया है। इसके बाद फिर जिन लोगों की दावेदारी होती है वो कलेक्टर के पास आते हैं। कलेक्टर जो अपना लैंड एक्विजिशन एक्ट है उसके थ्रू उनके जो भी उस टाइम पे कंटेम्प्रेरी जो लैंड एक्विजिशन के जो मेथड होंगे उनके थ्रू फिर वो लैंड को एक्वायर करता है। तो फिर उन्हें जो कंपनसेशन वगैरह देने का जो काम है वो काम कौन करेगा, वो पूरा काम जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है वो करता रहता है। तो इस टाइप से जो बैकग्राउंड की प्रोसेस है उसको अपन को इतना समझ में नहीं है क्योंकि अपन को रिजर्व डिक्लेयर नहीं करना है। बस अपने सेक्शन से जो काम था, पहला तो ये क्वेश्चन आता है कि रिजर्व फॉरेस्ट से संबंधित कौन सा चैप्टर है, तो वह है अपना चैप्टर नंबर टू। और सेक्शन कौन सा है, सेक्शन नंबर है थ्री। रिजर्व फॉरेस्ट कौन डिक्लेयर करता है, ऑप्शन में आपको एक तो स्टेट गवर्नमेंट मिलेगा, दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट मिलेगी, तो ये बनाता है स्टेट गवर्नमेंट। इसमें फिर बहुत सारे सेक्शन डिस्कस किए जाएंगे जिसमें स्टेट गवर्नमेंट की पावर होगी। यहाँ पर एक ये अथॉरिटी जैसे फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर है उसको अपॉइंट करते हैं, उससे रिलेटेड चीज़ें चलती रहेंगी। उन चीज़ों में अपन को कोई लेना देना है नहीं। बस ये टर्म जो है फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ये स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है कि एक टाइम के बाद जब कलेक्टर काम निपटा लेता है तो एक फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर यानी कि ये जो कुछ मुद्दे होते हैं छोटे छोटे, इनको सेटलमेंट करने की, खासकर जो बाउंड्री से रिलेटेड डिस्प्यूट है उनको सेटल करने के लिए एक ऑफिसर अपॉइंट कर देती है, वो बैकग्राउंड में काम करता रहता है।
इससे ज़्यादा अपन को ज़्यादा डिटेल में पढ़ना नहीं है। इसके बाद इसका आएगा अपना अगला चैप्टर। अगला चैप्टर आएगा विलेज फॉरेस्ट से related. State government, state government section 28 के अंडर किसी भी एरिया को विलेज फॉरेस्ट डिक्लेयर करती है। ये बात याद रखो, section 28 chapter 3 village forest कौन करेगी? State government. और थर्ड है चैप्टर 4, कौन है के नाम क्या है? वो है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। और ये भी क्या करे, कौन करेगी? स्टेट गवर्नमेंट के सेक्शन के अंडर 29। तो स्टेट गवर्नमेंट सेक्शन 29 की पावर को यूज करते हुए किसी भी एरिया को प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट डिक्लेयर करेगी। और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट से संबंधित जो चैप्टर है वो है 4। इतनी ही चीज़ें आपको इसमें याद रखनी है। इसके साथ अब आपको और क्या याद रखना है, यहाँ पर देखो तीन टाइप की फॉरेस्ट डिक्लेयर किए गए हैं जो मैच द पेयर के क्वेश्चन आए हुए हैं। जैसे कि चैप्टर 2 है वो रिजर्व फॉरेस्ट से है, चैप्टर 3 है जो विलेज से है, और चैप्टर 4 है वो प्रोटेक्टेड है। तो ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है, तो इन चीज़ों को याद रखो। दूसरा सेक्शन 3 रिजर्व, इन्हें सेक्शन 3 रिजर्व, 28 विलेज और 29 ये प्रोटेक्टेड। तो इस टाइप के याद रखो जिससे कि मैच द पेयर के जो क्वेश्चन है वो थोड़े आसानी से हैंडल हो जाए। सेक्शन और भी रहेंगे इसमें, बहुत सारे रहते हैं, लेकिन उनको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड थिंग, जैसे कि किसी एरिया को यहाँ रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर किया था तो स्टेट गवर्नमेंट ने कलेक्टर को पावर दे दी, फिर वो बैकग्राउंड में काम करता है। वैसे ही जब इसे विलेज फॉरेस्ट या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट डिक्लेयर किया जाएगा तब भी वो चलेगा। हाँ, एक क्वेश्चन और आता है कि इंडियन Forest act जो 1927 है इसमें किस टाइप के फॉरेस्ट डिक्लेयर किए जाते हैं। तो एक तो इसमें रिजर्व फॉरेस्ट बनाया जाता है, दूसरा इसमें विलेज फॉरेस्ट बनाया जाता है, तीसरा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। मतलब तीन टाइप के फॉरेस्ट को डिवाइड डिवीजन है वो इसी इंडियन Forest act में किया जाता है। आगे के चैप्टर देखते हैं, इसमें चैप्टर आएगा 5। चैप्टर 5 आएगा control over forest land, forest and land not being the property of government. मान के चलो कोई स्टेट गवर्नमेंट है, उसे ऐसा लगता है कि कोई एरिया है जो हालांकि गवर्नमेंट की अथॉरिटी में नहीं है, लेकिन वो एरिया को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उस एरिया के आसपास के जो लोग हैं या जो वाइल्ड लाइफ है उनकी हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ सकता है या अदर कोई रिलेटेड चीज़ें हैं, तो वो उस पर भी कंट्रोल कर सकती है, उसके लिए गाइडलाइन दे सकती है। इसको आप कैसे समझ सकते हो, जैसे कि अगर मेरे पास एक एरिया है जिसमें मैंने 20 साल पहले यहाँ पर प्लांटेशन कर दी थी, ये एरिया था मेरे पास 10 हेक्टर का, तो ये 10 हेक्टर का एरिया बहुत बड़ा एरिया था जिसमें पूरी प्लांटेशन कर रखी है, बहुत अच्छा डेंस फॉरेस्ट बन रखा है। कल मेरा मूड हो जाता है कि अच्छा मार्केट में प्राइस अच्छा है टिम्बर का, मैं इसे पूरा काट देता हूँ, तो ये मेरी प्रॉपर्टी है, मैं काटने को दे दूंगा, तो स्टेट गवर्नमेंट मुझे रोक सकती है कि नहीं तुम इसे नहीं काट सकते। तो ये चीज़ें होती है। तो ये चैप्टर फिफ्थ में है। अब आपको फिफ्थ में क्या है कि ये सेक्शन याद रखने की ज़रूरत है क्या? नहीं, आप इनके सेक्शन याद ना रखो, एक छोट सेक्शन छोड़ सकते हो, लेकिन ये याद रखो कि चैप्टर 5 जो है उसका नाम क्या है।
चैप्टर सिक्स है duty on timber and other forest produce. जो ड्यूटी लगती है जब वो मूव करते हैं तो ट्रेसपासिंग के टाइम पे जो ड्यूटी वगैरह लगा लेते हैं तो क्या लगेगी, तो आपको याद रखना है कि चैप्टर जो सिक्स है वो है ड्यूटी से रिलेटेड है। चैप्टर सेवन है वो control of timber and forest produce in transit. Transit का मतलब जब ये यहाँ से मूव कर रहा है टिम्बर, तो ये तो इन्होंने जब काटा तब ड्यूटी लगा ली, फिर जब ये मूव करने लगा तो ट्रांजिट पे भी इन्होंने जो कंट्रोल करते हैं उस पर जो टैक्स वगैरह लगाते हैं उसे रेगुलेट करते हैं ट्रांजिट में, तब ये आएगा अपना चैप्टर सेवन यहाँ पर लगता है। खासकर जैसे ट्रांजिट कौन सा होगा, चाहे तो आदमी ज़मीन से निकालेगा, लैंड से निकालेगा, हवाई जहाज़ से तो लेके जाएगा नहीं क्योंकि कॉस्टली बहुत पड़ जाता है। तो ये उससे संबंधित एक्ट है, इसको याद रखो कि चैप्टर सेवन का क्या नाम है। अब बात आती है इसकी सेक्शन की, तो ये ऐसा है कि अगर आपके पास टाइम मिलता है और आप याद रख सकते हो तो रखो, नहीं रख सकते हो तो इसे छोड़ दो, बट बेसिकली आपको ये याद रहना चाहिए कि कौन से चैप्टर का क्या नाम है। चैप्टर एट ये पूछ ये है collection of drift and standard timber. अब यहाँ पर जो नाइन, टेन और इलेवन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसमें नाइन चैप्टर है पेनल्टी एंड प्रोसीजर है। अगर आप इस Forest act को वायोलेट करते हो तो आप पे क्या पेनल्टी लगेगी, खासकर जो फॉरेस्ट ऑफिसर वगैरह है या गवर्नमेंट की तरफ से अथॉरिटी या पब्लिक अथॉरिटी है, तो ये इस टाइप की क्या पेनल्टी वगैरह लगेगी उससे रिलेटेड है। ये पेनल्टी एंड प्रोसीजर जो है ये आईएफएस का जो सॉरी जो आईसीआर का एग्जाम था, आईसीआर, इसका जो 2011 का पेपर है उसमें पूछा जा चुका है और ये शायद 12 में भी पूछा जा चुका था, रिपीट हुआ था क्वेश्चन। और ये इस पर सेक्शन कौन सा है, ये सेक्शन है 52। 52 से कहने का मतलब ऐसा नहीं कि इसमें केवल 52 है, इसमें और भी सेक्शन है, लेकिन एक एवरेज आइडिया आपको लग जाता है कि पेनल्टी एंड जो, पेनल्टी एंड प्रोसीजर वाला जो चैप्टर है इसकी शुरुआत 52 से आती है, तो इससे रिलेटेड जो अपने सेक्शन है वो 52, 53 ऐसे कुछ होंगे। तो अगर इस टाइप का भी सेक्शन पर क्वेश्चन आ गया तो अपन इजीली हैंडल कर लेते हैं। चैप्टर टेन है वो है कैटल ट्रेसपासिंग से कि अगर आपके जो जंगल है उनमें से आप कैटल को निकालते हो, मूव करते हो, क्योंकि पुराने ज़माने में जैसे लोग थे कैटल हर्डर थे तो जंगल में ही जाते थे या फिर जंगल से निकल के कहीं बाहर इस साइड मूव कर रहे हैं तो जंगल में से अंदर से घुस के जा रहे हैं। या ऐसी ऐसी भी ले लेते ले सकते हो कि जैसे बीच में कोई जंगल है, ये अपना राजस्थान है और गर्मियों के टाइम पे वहाँ से लोग माइग्रेट होके एमपी की साइड आ रहे हैं, तो यहाँ से बीच में अगर कोई जंगल एरिया है जैसे ट्रेसपासिंग आ रही है हो रही है तो उन्हें यहाँ पर दस रुपये की चुंगी देनी पड़ेगी। दस रुपये मतलब ये चैप्टर टेन।
कैटल ट्रेसपासिंग। चैप्टर जो 11 है वो है फॉरेस्ट ऑफिसर्स। ये तीनों ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है और इसमें सीधे सीधे चैप्टर के नाम पूछे गए हैं। ये जो चैप्टर था इसमें पूछा गया था कि फॉरेस्ट ऑफिसर से रिलेटेड जो चैप्टर है वो कौन सा है, या फिर अगर फॉरेस्ट ऑफिसर, खासकर फॉरेस्ट ऑफिसर अगर उससे रिलेटेड वो कोई गलतियाँ करता है तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी। तो ये सारी चीज़ें एक्चुअली पेनल्टी एंड प्रोसीजर में ना होकर के फॉरेस्ट ऑफिसर से रिलेटेड जो भी काम चीज़ें हैं वो सब यहाँ होंगी। इसके बाद चैप्टर थर्टीन है सब्सिडरी रूल, यानी कि जो अपना एक्ट है, ये एक्ट को प्रॉपर इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ सेकेंडरी टर्सरी कुछ रूल्स की ज़रूरत होती है, तो वो भी रूल्स बनाने की यहाँ दे दी गई। लेकिन रूल कौन बनाएगी, ये है रूल कौन बनाएगा, वो है स्टेट गवर्नमेंट। ये पूरा एक्ट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को ही पावर दे रहा है, ये कोई सेंटर को नहीं दे रहा, क्योंकि जो फॉरेस्ट है वो स्टेट सब्जेक्ट है। और लास्ट चैप्टर है थर्टी नंबर का, उसका नाम है मिसलेनियस। तो आपको पहले तो ये याद रखना है कि ये जो अपना इंडियन Forest act है इसमें टोटल कितने चैप्टर हैं, वो है तेरह, और हर चैप्टर का क्या नाम है इसको रट्टा मार लेना है। सेक्शन जो है हर सेक्शन याद रहे ज़रूरी नहीं है, लेकिन बेसिकली आपके जो नोट्स में सेक्शन दिए गए हैं ये ऑलरेडी छांट के दिए गए हैं, क्योंकि इसमें टोटल तो बहुत सेक्शन है, आप देख सकते हो कि यहाँ बहुत ही कम सेक्शन आपको दिए गए हैं, तो वो पूरे जो इम्पोर्टेंट है वही दिए गए हैं। अब अपन देख लेते हैं इस पर आए हुए क्वेश्चंस को। क्वेश्चन सभी तो डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन बकाया कि आप पूछ देख लेना है इसमें। जैसे इंडियन Forest act जो है कब इनेक्टेड हुआ, तो अब यहाँ पर ऑप्शन में आप देखोगे तो अपना सत्ताईस ही मिलता है। इंडियन Forest act देखो इनकी जो ईयर है, मीन्स जैसे कि ये क्वेश्चन है ये सभी आईसीआर के हैं, ये है बीएचयू का क्वेश्चन। अब ये नाम लिखने का कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, तो सीधे सीधे क्वेश्चन आपको यहाँ दे दिए गए हैं, लेकिन ये सभी आए हुए क्वेश्चन हैं। Indian forest act was enacted in year, इसे देख लेना अपना सत्ताईस आ गया। और ये क्योंकि इंडियन Forest act है, ये उन्नीस सौ अस्सी का ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है, उसमें नाम में ही इंडियन नहीं लगा था, उसका नाम क्या था, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, तो ये अपना ये लगा लेंगे। फर्स्ट इंडियन Forest act कब आया, फर्स्ट की बात की गई है तो अपना देखेंगे 1865 नहीं है, यहाँ 68 है, और यहाँ पर कोई ऑप्शन है नहीं। तो अब क्योंकि जो ऐड है, जो ऑप्शन दिया गया उसी से काम चलाना पड़ेगा, तो इसका आंसर अपन ये लगा के आएंगे। देखो मालूम है कि 18 अपना जो एक्ट आया था फर्स्ट इंडियन Forest act, वो आया था 1865 में, वो इसमें ऑप्शन में ही नहीं दिया गया। लेकिन क्योंकि अगर ये केवल इंडियन Forest act आते तो अपन सोच लेते कि चलो 27 पे आ जाते हैं, लेकिन जो 1865 ने यहाँ पर पूछ लिया कि फर्स्ट इंडियन Forest act कब आया है, तो फिर कोई ऑप्शन नहीं था, तो अपन 68 को ही लगा के आ रहे हैं।
यहाँ पर फिर वही वही बातें चलती रहेंगी कि इंडियन Forest act 1927 है। एक क्वेश्चन है कि in in many state amend Indian forest act, बोला कि कौन से साल में ज़्यादातर स्टेटों ने जो 1927 का एक्ट है उसको अमेंड किया था। अब इसका एक तरीका है इस टाइप के क्वेश्चन का, आप अपने राजस्थान के एक्ट को देखो कि राजस्थान गवर्नमेंट ने इंडियन Forest act जो था 1927 उसको अमेंड कब किया। तो बका की चीज़ें वैसी ही चलती रहेंगी। इनने लगभग शायद 2000 या 2002 के आसपास अमेंडमेंट किया है। ये ज़्यादा अपने लिए ज़्यादा सीरियसनेस नहीं है, ये इस टाइप के थोड़े बहुत क्वेश्चन आते रहते हैं। फिर यहाँ पर आएगा अपना कि area to be constitute under Indian forest act और फॉरेस्ट लॉ is called. मैंने अभी आपसे क्या बोला था कि इंडियन जो 1927 का एक्ट है उसमें कौन-कौन से टाइप के फॉरेस्ट डिक्लेयर किए गए हैं। एक है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, दूसरा है विलेज फॉरेस्ट और तीसरा है रिजर्व फॉरेस्ट। अब इन्होंने क्वेश्चन को घुमाया कि इन्होंने पूछा कि इंडियन Forest act के अंदर जो एरिया बनाए जाते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर विलेज को इन्होंने लिख दिया पंचायत फॉरेस्ट, इसका मतलब ये गलत, क्योंकि विलेज फॉरेस्ट होता तो सही है, ये पंचायत लिखा है। यहाँ पर इन्होंने लिखा है प्रोटेक्स, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है, इन्होंने लिख दिया प्रोटेक्शन। लोग जल्दी में पढ़ते नहीं है, जल्दी जल्दी में सीधा कर दिया, तो ये है प्रोटेक्शन, तो ये अपना हो गया गलत। तो यहाँ पर अपना जो आंसर आएगा वो आएगा अपना रिजर्व फॉरेस्ट का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है what does Indian forest act envisage. Envisage मतलब क्या उल्लेखित करता है ये। Law relating to punishment of forest offences, बात सही है, बिल्कुल करता है। बिल या act related to conservation of environment, कि ये इन्वायरमेंट के संरक्षण से रिलेटेड बात करती है। चलो ठीक है, बात देख लेते हैं, क्योंकि जो 1927 का जो एक्ट है उसमें अमेंडमेंट हुआ था, जो रिजर्व फॉरेस्ट एरिया है उसमें जब आप पढ़ोगे तो उसमें क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट किस बेस पर रिजर्व करेगी, किसी एरिया को रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर करेगी, तो उसके जो बेसिस थे वो पहले कम थे, बाद में धीरे धीरे करके जैसे अमेंडमेंट उसमें होते गए तो बाद में उन्हीं के अमेंडमेंट में कि जैसे कोई एरिया है वो स्टेट गवर्नमेंट को एनवायरनमेंट के हिसाब से लगता है या जियोलॉजिकल हिसाब से है, मतलब जियोलॉजिकल इंपॉर्टेंस का लगता है यार, जैसे मान के चलो कहीं वहाँ डायनासोर की एमपी की ले लो, तो एमपी में एक जगह डायनासोर के अंडे निकल आए तो एमपी गवर्नमेंट ने उसे रिजर्व डिक्लेयर कर दिया। तो इस टाइप से कोई जो फॉरेस्ट का जो एरिया है या कोई ज़मीन है जो जियोलॉजिकल इंपॉर्टेंस की है या जी जो अर्थ की हिस्ट्री है उसके हिसाब की है या फिर इन्वायरमेंट से रिलेटेड इम्पोर्टेंस की रिलेटेड है, तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं अगर उनका कोई इम्पोर्टेंस हो रहा है तो वो डिक्लेयर कर सकता है। यहाँ पर नेक्स्ट है it, it is related to plantation और प्लांटेशन ऑन वेस्टलैंड। तो भाई ये प्लांटेशन ऑन वेस्टलैंड का तो कोई तुक बनता नहीं है।
अब नीचे देख लेते हैं तो इससे अपने पहले दो तो सही आ गए। अब यहाँ पे the law related related to forest, the transit of forest produce and duty levies on the timber and other forest produce, तो यहाँ ये भी बात सही आ रहा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो था कि what does Indian forest act envisage, क्या उल्लेखित करता है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ आपने ये चीज़ तो इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट अपने लिए नहीं है, लेकिन यहाँ पर पनिशमेंट ऑफ फॉरेस्ट ऑफेंसेस ये वाली बात भी बिल्कुल ट्रू है, और law related to forest, transit of forest produce, duty levies on the timber and other, तो ये डी भी सही है। तो यहाँ पर अपने पास एक टाइप से बोला जाए तो दो या तीन आंसर अपने पास मिल गए हैं। तो अब इसको क्या किया जा सकता है भगवान ही जाने, लेकिन मैं मुझे जब कोई बंदूक ही रख दे कि भाई एक आंसर लगाना है, तो सबसे ज़्यादा बातें जो बोली गई हैं, जिन पॉइंट को डिस्कस किया गया है वो ये वाला है। तो इसमें क्योंकि तीन चार चीज़ें बोल दी गई हैं तो मैं डी के साथ जाऊंगा, लेकिन इसका ए और बी भी सही है। फिर अपना ये महाराष्ट्र वालों का है कि as per the Indian forest act 1927 ये प्रोहिबिट इन रिजर्व फॉरेस्ट की जो रिजर्व फॉरेस्ट है उसमें क्या चीज़ है जिसे रोक दिया गया है, यानी कि प्रोहिबिट किया गया है। ट्रेस पासिंग या pasture cattle, pasture cattle, fell grade lop burn any tree और debris, quarrying stone burn. Okay, कहने का मतलब इन्होंने ये बोला कि फॉरेस्ट एरिया जो है उसमें जो रिजर्व फॉरेस्ट एरिया उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जिनको इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बैन कर देता है, जिसमें एक तो है ट्रेसपासिंग, मतलब कोई जो फॉरेस्ट एरिया उससे मूव कर रहा है, ट्रेसपास कर रहा है, या फिर जो कैटल है जो अपने चारागाह है उनके अंदर जा रहा है, तो फॉरेस्ट के अंदर के जो ग्रासलैंड है उनमें चारे वगैरह के लिए डिस्कस कर रहा है। तीसरा है कि कोई उसके अंदर के जो पेड़ है उनमें आग लगा दे, काट ले, बर्न कर ले, इस सारी चीज़ों को डिस्कस किया जा रहा है। तो बात सही है कि इसमें ये भी, ये जो है इसको रेगुलेट किया गया। प्रोहिबिट, प्रोहिबिट का मतलब बिल्कुल मना कर देना, इसे रेगुलेट किया गया। क्योंकि देखो बेसिकली समझ लो आप, नेशनल है, नेशनल हाईवे है, तो अगर रिजर्व फॉरेस्ट निकल रहा है तो आप ट्रेसपासिंग को तो ऐसा थोड़ी कि बंद कर, बैन कर दोगे, आपको कहीं ना कहीं परमिट करना ही होता है। तो हालांकि ये चीज़ें हैं, इन्हें परमिट नहीं करेंगे अपन, तो ये तो सही है। यहाँ पर दूसरी है क्वारिंग स्टोन, जैसे लाइम या चारकोल, आप जंगल के अंदर जाके कोयला जला देते हो और वहीं छोड़ के आओगे, जंगल में आग लग जाएगी, तो इस टाइप की जो चीज़ है या फॉरेस्ट प्रोड्यूस वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, तो ये बात सही है कि इसको भी यहाँ पर प्रोहिबिट किया गया है और इसे भी किया गया है। तो बी और सी तो अपने राइट है। अब इसके या तो हो सकता है ए बी सी या हो सकता है और बी और सी, क्योंकि ये ट्रेसपासिंग या पास्चर कैटल जो है ये रेगुलेटेड है लेकिन इट्स प्रोहिबिटेड, बिल्कुल मना नहीं है, इसलिए अपन इसके बी आंसर के साथ जाएंगे।
नेक्स्ट है a reserve forest in an area, वो खाली पीली की चीज़ें चलती रहती हैं, आप इन्हें डिस्कस कर लेंगे, इनके क्वेश्चन जो है उनके आंसर देख लेंगे। अगर किसी में आपको कन्फ्यूजन आ रहा है तो फिर आप वहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ग्रुप पे डाल सकते हैं। अब अपना आएगा अगला एक्ट जो है अपना फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। इस एक्ट के साथ क्या है, जैसे मैंने आपसे बोला कि ये बिल्कुल दो पेज का एक्ट है जिसमें पाँच सेक्शन है। क्योंकि पाँच ही सेक्शन है तो आपको याद रखने की ज़रूरत है कि इसमें कितने सेक्शन हैं, और क्योंकि पाँच है, दो पेज हैं, तो इसे इतना बड़ा है ही नहीं कि आप इसे चैप्टर में डिवाइड करो, तो चैप्टर में डिस्कस करने की ज़रूरत ही नहीं है। इसका नाम है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। जैसे मैंने बोला कि जो पहला सेक्शन होता है उसमें बेसिकली तीन चीज़ें डिस्कस किया जाता है कि इसका नाम क्या होगा, ये इंडिया के किस रीजन पर होगा और ये कब लगेगा। तो पहला तो याद रखना है कि इसका नाम है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 और कब आया, ये आया गांधी जी के मंथ में, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 1980। तीनों ही चीज़ों को रट्टा मारना है। ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 1980 को ये एक्ट आया था। अब इस एक्ट में है क्या, देखो हमें एक्ट के डिटेल में नहीं जाना है कि आप उनकी चीज़ें बहुत डिटेल में पढ़ो, बस सीधी सीधी सी बात समझ लो। जैसे मैंने आपको फॉरेस्ट प्रोटेक्शन में बताया हुआ कि जो अपनी ज़मीन थी ये स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता था, फॉरेस्ट जो है वो स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता था। बाद में इंदिरा गांधी जी ने उसे वहाँ से उठा के कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया। तो स्टेट गवर्नमेंट को ये लगा कि अब तो हम कंकरेंट में आ गए तो अब कोई इल्ज़ाम आएगा, मतलब कि फॉरेस्ट को बर्बाद कर रहे हैं, तो वो तो सेंटर पे भी डाल देंगे कि सेंटर कर रही है। और इनने डाइवर्जन दर तरीके से किया। तो जो इंदिरा गांधी जी थी उन्हें लगा कि अगर इस टाइम पे अगर हमने फॉरेस्ट को नहीं रोका, डाइवर्जन, खासकर लैंड का डाइवर्जन, मतलब जो फॉरेस्ट की ज़मीन है उसे नॉन Forestry पर्पज़ के लिए मूव कर देना, तो अगर इसे हमने नहीं रोका तो अगले पाँच दस साल में इंडिया से फॉरेस्ट ही ख़त्म हो जाएंगे। तो ये जो डाइवर्जन है उसको रोकने के लिए, यानी कि फॉरेस्ट की ज़मीन की नॉन Forestry पर्पज़ के लिए यूज जो है उसको रोकने के लिए ये एक एक्ट लेके आए। इस एक्ट में कुछ नहीं किया, बस इतने उन्होंने इतना किया कि कहीं भी जब Forestry की ज़मीन का नॉन Forestry पर्पज़ के लिए जब डाइवर्जन होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट, वो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछेगी, यानी कि वो डाइवर्जन होगा या नहीं होगा इसकी जो परमिशन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। बस इसमें इतना ही है, इतने से काम हो जाता है। फिर इसकी इन चीज़ों को पढ़ लोगे कि ये कैसे होगा, फिर ये बताएगा कि ये एडवाइजरी कमेटी बनेगी, क्योंकि ये डाइवर्जन है कई बार वो नेसेसरी है, कहीं कहीं हाईवे बन रहा है या रेलवे के कहीं कॉरिडोर बन रहा है तो वहाँ तो ज़रूरी है। तो इस टाइप से एक एडवाइजरी कमेटी बनेगी, वही इन चीज़ों को अप्रूवल करेगी। यहाँ पर फिर पेनल्टी वगैरह भी है, क्योंकि होता क्या है कि कई बार करप्शन जैसी चीज़ें हो जाती हैं। यहाँ पर जैसे मैंने बोला कि टोटल सेक्शन याद रखना है, देखो टोटल सेक्शन थे पाँच, लेकिन बाद में इसमें अमेंडमेंट करके दो सेक्शन जोड़ दिए गए, थ्री ए और थ्री बी। तो इस टाइप से अब इसके कितने हो गए, सात। अब यहाँ पर कन्फ्यूजन हो गया कि थ्री ए थ्री बी को अलग रखा जाए या इसको इसी के साथ जोड़ दिया जाए। तो यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूज़न है कि क्या किया जाए। बेसिकली अगर इन्हें अलग रखा जाए तो यहाँ पर अपने सात हो गए हैं, और अगर उन्हें थ्री के ही पार्ट दे के चलते हैं, अगर थ्री जो सेक्शन है उसी का ही पार्ट मान के चलते हैं, तो अपने टोटल जो सेक्शन है वो हुए पाँच। तो यहाँ पर अपन को एक बार ध्यान रखना पड़ेगा कि इसमें पाँच है सात है, यही कन्फ्यूजन होता है। इस वजह से टीचर भी ये पूछने से समझ में नहीं आता तो वो भी नहीं पूछते ये चीज़ें। फिर यहाँ पर वही चीज़ें चलती रहती कि कौन रूल, रूल बनाएगा। हर एक्ट में एक रूल बनाने की पावर होती है। तो क्योंकि एक जो कंजर्वेशन एक्ट है वो कौन लेके आया था, ये लेके आया था सेंट्रल गवर्नमेंट। तो अगर ये रूल बनाने के नियम कानून बनाने की पावर स्टेटों को दे दोगी दे देगी तो, तो ये एक्ट ले आने का मतलब ही नहीं रहा। तो फिर यहाँ पर जो रूल बनाने की पावर है वो भी किसी दे दी गई सेंट्रल गवर्नमेंट को। और ये एक्चुअल में पहले सबसे पहले इन्होंने ऑर्डिनेंस लेके आए थे, फिर ऑर्डिनेंस को रिप्लेस किया था। तो यहाँ पर रिपील एंड सेवन, तो ये ऑर्डिनेंस का लिख रखा था इन्होंने। तो इस टाइप से इसमें बेसिकली फाइव सेक्शन थे और ये दो पेज का था, इतने में काम हो जाता है। अब इसमें आपको याद क्या रखना है, एक तो सिंपल सी चीज़ है कि इसका नाम क्या है और कब आया। थर्ड पॉइंट कि ये लैंड के डाइवर्जन को रोकने के लिए था। अब इसमें जो डिटेल्स हैं, जैसे कि ये चीज़ हैं, इनको एक बार पढ़ लोगे, एक बेसिक चीज़ें पढ़ लो ना, दो तीन बार पढ़ लो, आपको ये याद नहीं रखना कि सेक्शन टू के अंदर क्या क्या बोला गया या सेक्शन थ्री के अंदर क्या क्या बोला गया। बस इतना समझ लो कि हाँ, इसमें एक एडवाइजरी कमेटी होती है जो इस टाइप की जो अप्रूवल है, लैंड डाइवर्जन है, उनके लिए काम करती है। और इसमें अगर कोई जैसे कि खासकर फॉरेस्ट ऑफिसर वगैरह कोई ऐसा कोई मतलब क्राइम कर देता है तो उसे फिफ्टीन डे की सज़ा हो सकती है, इम्प्रिजनमेंट हो सकती है, पंद्रह दिन की जेल हो सकती है। और फिर इसमें अथॉरिटी वगैरह का ये क्या डिपार्टमेंट है, इस टाइप की चीज़ है, मतलब एक बेसिक फ्रेम समझ में आ जाएगा, बस उतने से काम हो जाएगा अपना। इसमें आगे अपन देखेंगे इसकी अमेंडमेंट, क्योंकि जैसे मैंने आपसे बोला ना कि क्वेश्चन में जो सेक्शन पूछना वो थोड़ा दिक्कत देता है, तो सीधी सी कूद लेते हैं कि इसमें कौन कौन सा अमेंडमेंट हुआ है। जैसे कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जब आया था अपना, वो पहली बार कब आया, उन्नीस सौ अस्सी में। बाद में एक छोटा सा अमेंडमेंट किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में इसमें। फिर थर्ड अमेंडमेंट जो किया गया वो किया गया उन्नीस सौ बयानवे में, नाइन्टी टू में। नाइन्टी टू में क्यों किया गया कि कुछ जो नॉन फॉरेस्ट जो एक्टिविटीज़ थी, allowing some non forest activities in forest area without cutting trees और limited cutting from previous approval of central government. ये कौन सी चीज़ें थी? ये थी वो जे एफ एम वाली, क्योंकि जब ये अपनी अट्ठासी में जे एफ एम की जो पॉलिसी आ गई थी, तो पॉलिसी तुमने जे एफ एम उन्नीस सौ नब्बे से जे एफ एम स्टार्ट कर दिया जे देश में।
तो आपको पहले तो समझ में नहीं आता, लेकिन जब जेएफएम की एक्टिव होने लगती है तो कुछ जो चीज़ें हैं वो कॉन्ट्ररी होने लगती हैं। जब दिक्कतें आने लगती हैं तब पता पड़ता है कि अच्छा ये उन्नीस सौ अस्सी के एक्ट में ये भी समस्या आ रही है, तो फिर उन्हें बयानवे में चेंज किया गया जिससे जेएफएम प्रॉपरली फंक्शन कर सकें। तो जो उन्नीस सौ अस्सी का एक्ट है उसमें एक तो अमेंडमेंट किया गया अट्ठासी में, दूसरा अमेंडमेंट किया गया नाइन्टी टू में। तो सेक्शन भले ही याद नहीं रखें, लेकिन इसके किस एक्ट में कब अमेंडमेंट किया गया ये चीज़ें बिल्कुल याद रखें। इसके बाद जैसे एक्ट था तो उसके ऊपर रूल आएगा, तो ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो एक्ट था उसके ऊपर जो रूल आया था वो आया 2003 में। इसको याद रखना है कि कब रूल आया, वो आया 2003 में। अब इसके ऊपर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन सिंपल से कि जैसे फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट कब आया, तो अपना सीधा है अस्सी में। Forest conservation act was promulgate in which year कर लोगे आप। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट उन्नीस सौ अस्सी was amended in the year, ये उन्नीस सौ अस्सी वाला है, इसको किस साल संशोधित किया गया, अमेंडमेंट किस साल हुआ। तो एक तो इसका हुआ अट्ठासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, क्योंकि जिस साल पॉलिसी आई उसी साल, साल पॉलिसी के साथ साथ क्योंकि इसको अमेंड किया गया था जिससे ये पॉलिसी के अकॉर्डिंग हो, लेकिन फिर भी दिक्कत आई थी तो इसलिए फिर इसे नाइनटीन नाइन्टी टू में फिर अमेंड किया गया। तो आपने कौन से किया गया, एक तो ये अट्ठासी का है, नाइन्टी टू वाला इसमें ऑप्शन है नहीं, तो अपना सी आंसर था इसमें। थर्ड इसमें और है जैसे case of four, in case of denotification diversion of forest land या नॉन फॉरेस्ट पर्पज। कहने का मतलब वही सीधा सीधे क्वेश्चन में ये है कि जो फॉरेस्ट है उसको नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए डाइवर्ट किया जा रहा है, तो उसका क्या किया जाए या कौन से एक्ट के अंदर उसको इस टाइप की चीज़ें कंट्रोल करेंगी। तो अपना ये आता है Indian forest bill, Indian forest act, forest conservation act. ये ध्यान रखना है, ये अपना फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है। यहाँ पर फॉरेस्ट, इंडियन फॉरेस्ट बिल कर दिया और ये उन्नीस सौ अस्सी तो है लेकिन बिल कर दिया और ये इंडियन फॉरेस्ट कर दिया, यहाँ फॉरेस्ट कंजर्वेशन नहीं किया। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, अपना आंसर ये क्वेश्चन पढ़ लेना, ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर who is granting forest clearance for major mining project. अब माइनिंग प्रोजेक्ट मतलब फॉरेस्ट की ज़मीन है जिसको नॉन फॉरेस्ट पर्पज़ के लिए कर रहे हैं, तो उसकी परमिशन कौन देगी, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, स्टेट गवर्नमेंट देगी। तो देखो मैंने जैसे बोला कि ये एक्ट बोलता है सेंट्रल गवर्नमेंट परमिशन देगी, और सेंट्रल गवर्नमेंट में भी क्या होगा, वो एक कमेटी बनेगी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट है उसी के अंदर ही बनेगी, मिनिस्ट्री के फ्रेमवर्क के अंदर ही होगी, लेकिन वो कमेटी देगी क्योंकि मिनिस्ट्री को बहुत सारे काम करना होती है, वो केवल परमिशन ही नहीं देती रहेगी। तो ये उसके मिनिस्ट्री के अंदर की एक बॉडी होगी, वो परमिशन देगी। तो यहाँ पर है कि only state government, state forest department, state revenue, P C C F, तो ये कौन सा आएगा अपना ministry of environment and forest.
इस पर फिर और भी क्वेश्चन है, इन्हें आप आराम से डिस्कस कर लोगे। एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि इंडियन Forest act 1980 is not applicable. देखो उस टाइम पे इसमें लिखा था नॉट एप्लीक, मतलब applicable in whole India except Jammu and Kashmir. अब जब जम्मू कश्मीर रहा ही नहीं तो ये अपने लिए कोई मुद्दा ही नहीं रहा, इसलिए आपको जो यहाँ पर नोटिस, वो जो नोट्स दिए गए हैं उसमें ये होल इंडिया कर दिया गया, जम्मू कश्मीर हटा दिया गया। वो इसलिए क्योंकि जब वो रहा ही नहीं तो उसका फिर पर्पज ही नहीं बचता वहाँ। यहाँ पर फिर रिमेनिंग जो एक्ट है ना आप आराम से सॉल्व करो। अब अपना अगला एक्ट आ जाएगा, ये है अपना वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। तो सबसे पहले तो ये याद रख लो कि ये आया क्या है, कब है। ये आया है नाइन सितंबर 1972 का। अब रही बात नाइन की, तो भाई याद रखना हो रख लो, ना रखना हो मत रखो। कुछ एग्ज़ाम ज़रूर हैं जिन्होंने ये नाइन पूछ लिया, लेकिन राजस्थान वालों से बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि वो ये नाइन पूछेंगे। सेकेंड पॉइंट जो याद रखना है वो यही है कि ये वाइल्ड लाइफ जो अपना एक्ट है इसमें कौन-कौन से अभी तक अमेंडमेंट हो चुके हैं। जैसे कि अपने पहले भी अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्योंकि ये पूछ लेते हैं कि कौन-कौन से अमेंडमेंट हुए हैं। अब ये तो रही अपनी विकीपीडिया वाली लिस्ट। देखो विकीपीडिया में जो भी होता है उसका कोई ऑथेंटिसिटी होती नहीं है। ये वो अमेंडमेंट हैं जो Forest act है उसी में लिखे हुए हैं, तो अपन को इसके हिसाब से चलना है, ना कि इसके हिसाब से। इसमें जो अमेंडमेंट हुआ था 72 के 10 साल होने पे किया गया था, 82 में, फिर 86 में, फिर 91, 2003 और 2006 में। इसमें जो सबसे बड़े चेंजेबिलिटी किए गए वो है 1991 और 2003 वाला है। ये बहुत ही बड़े चेंज किए गए, जिसमें बहुत सारा पार्ट जो था एक्ट का वो डिलीट कर दिया गया और बहुत सारा ऐड कर दिया गया। अब ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ये अमेंडमेंट क्यों याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें इतनी सारी चेंजेबिलिटी आ चुके हैं कि किसी को समझ में नहीं आ रहा कि आखिर इसमें कितने चैप्टर हैं और कितने सेक्शन है। तो कितने सेक्शन कितने चैप्टर है ये तो कोई क्वेश्चन पूछे, पूछ ही नहीं सकता वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का। आपसे सीधा अमेंडमेंट पूछ लेगा या फिर आपसे सीधा पूछा जाता है किस चैप्टर का क्या नाम है या किस सेक्शन के अंदर क्या किया जाता है, मतलब पावर वगैरह की बात की जाएगी। Second thing, wild life protection act के बारे में एक बहुत जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसे और समझते हैं। ये ईयर है 1972 का। 76 में, 1976 में फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ को कंकरेंट लिस्ट में डाला गया है। अभी नहीं, ये 72 में नहीं था, तब तक 72 में ये स्टेट सब्जेक्ट था और ये आज भी कंकरेंट में भले ही है, लेकिन मेनली जो गवर्न करते हैं वो स्टेट ही गवर्न करते हैं। तो ये सब्जेक्ट इसका था स्टेट को, तो वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना है, उनके साथ क्या करना है ये कौन डिसाइड करेगा, स्टेट गवर्नमेंट। लेकिन क्योंकि वाइल्ड लाइफ ऐसा सब्जेक्ट था जिसमें एक स्टेट में अगर मैंने सपोज मैं एमपी में रहता हूँ और एमपी में क्राइम किए करके मैं राजस्थान में भाग गया, तो एमपी गवर्नमेंट कुछ भी कर ले वो मुझे पकड़ नहीं पाती थी, क्योंकि वो राजस्थान के अंदर उसकी अथॉरिटी नहीं थी। और जब तक वो राजस्थान गवर्नमेंट के साथ कम्युनिकेशन करेगी और राजस्थान गवर्नमेंट तैयार हो जाए एक्शन लेने के लिए, तब तक मैं पंजाब में भाग गया, हरियाणा भाग गया। तो इस टाइप से ये जो क्राइम थे देश के अंदर, खासकर जो वाइल्ड लाइफ की जो पूचिंग थी, ये रुक नहीं पा रही थी। तो स्टेटों ने सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ पैर जोड़े और बोला भाई साहब एक कोई एक्ट लेके आ जाओ जो आप बना दो, हमसे हमसे ना बन पा रहा है। तो सेंटर ने, क्योंकि स्टेटों ने रिक्वेस्ट की थी, तो इसलिए ये जो एक्ट है वो कौन किसने बनाया, सेंटर ने। सेंटर ने एक्ट बनाया है, तो इस एक्ट में अगर अमेंडमेंट करना होगा तो कौन करेगा, सेंटर ही करेगा। तो अब ये एक्ट किस किस स्टेट पे अप्लाई होगा, क्या पूरे देश में अप्लाई होगा? ऐसा नहीं है। ये एक्ट भले ही सेंटर ने बनाया, लेकिन सब्जेक्ट स्टेट सब्जेक्ट था वाइल्ड लाइफ, तो ये उस स्टेट पे अप्लाई होता है जो स्टेट अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली में आ करके एक अधिनियम एक्ट पारित कर दे और ये बोल दे कि भाई ये जो सेंटर ने जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है इसे हम अडॉप्ट करते हैं, इसे आत्मसात करते हैं, हमने इसे अपना लिया है, हमारी औकात नहीं है कि हम अपना खुद का एक्ट बना पाएँ, हमने उन्हीं की को मान लिया है। तो एक बार उनने अगर इस अम्ब्रेला को मान लिया तो ये उन पर अप्लाई होता है। इस टाइप से अभी इंडिया के लगभग 26 के समथिंग कोई स्टेट्स हैं जिन्होंने इसे अडॉप्ट कर लिया है, मतलब सभी ने नहीं किया, अभी कुछ स्टेट बचे हुए हैं वो इस अम्ब्रेला के अंदर नहीं आया। तो इस टाइप का चल रहा है, उनने शायद उनके अपने एक्ट होंगे। ये मैं क्यों बता रहा हूँ क्योंकि जैसे अपने एक्ट में होता है उसका जो अपना एक्ट शुरू होता है तो सबसे पहले उसका पहला सेक्शन होता है जिसमें इसका नाम होता है, दूसरा ये लिखा होता है कि ये किस पे अप्लाई होगा, तो जैसे यहाँ पर लिखा है होल इंडिया एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर, इस टाइप का जो लिखा होता है इसको यहाँ वेरीफाई करना है। ये whole India except Jammu Kashmir ये सही नहीं है, इसको यहाँ लिखा गया था जिससे आपको बताया जा सके। ये जो होल इंडिया है इसको वेरीफाई करना है, क्यों? क्योंकि ये उन पे अप्लाई होता है जिन स्टेटों ने इसे अडॉप्ट किया है। तो यहाँ होल इंडिया वाले को ध्यान देना है कि क्या ये होल इंडिया है या नहीं है। आप एक बार इस पर क्वेश्चन पूछेंगे, मतलब टेलीग्राम पे क्वेश्चन पूछ लेंगे या व्हाट्सएप जो भी है चैनल वहाँ पर पूछ लेंगे। इसका पर्पज़ एक यही है क्योंकि जब आप पूछेंगे तो आपको थोड़ा इंटेंशनली थोड़ा दिमाग में जाता है कि ऐसा कुछ है क्या। थर्ड है डेफिनेशन वगैरह इसके सेकंड में होती है, बहुत सारी टर्मिनोलॉजी जो इस एक्ट में होती है उनके बारे में, तो ये चीज़ें तो अपन को ध्यान रखनी नहीं है। अब जैसा मैंने बोला आपको एक तो याद रखना है कि कौन सा चैप्टर है जिसका नाम क्या है चैप्टर का, इस चीज़ को तो याद रखना ही रखना होता है। फिर इस चैप्टर के अंदर जो सेक्शन है उस सेक्शन में क्या बात की गई है उस बात के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो चैप्टर टू है उसमें पहला जो मतलब थर्ड सेक्शन है वो पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को।
इस एक्ट के अंदर सेंटर, इस सेक्शन के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो तीन लोगों को या चार लोगों को अपॉइंट कर देती है। सबसे पहले तो वो वाइल्ड लाइफ प्रिजर्वेशन का एक डायरेक्टर अपॉइंट करता है। ये डायरेक्टर किसमें बैठा होगा? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट में। तो वो वाइल्ड लाइफ की जो विंग है उसका एक डायरेक्टर अपॉइंट कर देगा। और फिर क्योंकि डायरेक्टर इतने देर लेवल पर काम नहीं कर सकता तो उसके नीचे कुछ असिस्टेंट डायरेक्टर कर देगा, और असिस्टेंट डायरेक्टर भी अगर नहीं संभाल पाएगा तो उसके कुछ नीचे सबऑर्डिनेट ऑफिसर भी अपॉइंट कर देगा। तो इसलिए इस टाइप से सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्टर और असिस्टेंट डायरेक्टर को अपॉइंट करेगी सेक्शन थ्री के अंडर। इसमें जो सेक्शन फोर है वो देता है स्टेट गवर्नमेंट को पावर। जो स्टेट गवर्नमेंट किसे करेगी? ये करेगी chief wild life warden, wild life warden और honorary wild life warden at each each district level. तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट भी यहाँ पर चार पांच लोगों को अपॉइंट कर देती है और फिर कुछ अगर सबऑर्डिनेट की ज़रूरत हुई तो वो उन्हें करती है। तो स्टेट लेवल पे होता है चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, यानी कि एक स्टेट का एक चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन। फिर क्योंकि वाइल्ड लाइफ में भी बहुत सारे हैं, कोई टाइगर प्रोजेक्ट का अपना वार्डन होगा या हर नेशनल पार्क का अपना वार्डन है, तो इस टाइप से चीफ है वो पूरे स्टेट का एक है और हर जो नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसके अलग अलग है। तो इस टाइप से ये सब चलते रहेंगे। और फिर एक हर ज़िले लेवल पे एक ऑर्डिनरी वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है। तो ये कौन अपॉइंट करेगा? ये स्टेट गवर्नमेंट करेगी। किसके अंडर? सेक्शन फोर के अंडर। इन दोनों ही चीज़ों को ध्यान रखना है। इसके बाद अगला आएगा सेक्शन सिक्स। देखो यहाँ पर सेक्शन फाइव भी होगा, बहुत सारे सेक्शन होते हैं बीच में, सेक्शन सब सेक्शन। उन चीज़ों को यहाँ इसलिए नहीं लिया जाता क्योंकि उन्हें याद नहीं रखना है, ऐसे तो एक्ट बहुत बड़ा हो जाता है। तो सेक्शन सिक्स जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को पावर देता है कि वो स्टेट लेवल पे, क्योंकि ये जो इसका एडमिनिस्ट्रेशन है वो मैनेज करना पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो वाइल्ड लाइफ के लिए वो एक वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड का गठन करेगा। तो वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड का जो गठन करेगा वो कौन करेगा? वो करेगा स्टेट गवर्नमेंट, ना कि सेंटर, वो करेगी स्टेट गवर्नमेंट। और ये जो बोर्ड होगा उसके मेंबर कौन कौन होंगे? तो मेंबर में एक तो होगा चेयरमैन, चेयरमैन मतलब कौन होगा? फॉरेस्ट मिनिस्टर। अब ऐसा हो सकता है कि कोई स्टेट जो है वहाँ पर अगर फॉरेस्ट मिनिस्टर सपोज मर गया तो फिर क्या होगा, उस टाइम पे मिनिस्टर के बाद जो अपना चीफ सेक्रेटरी होता है स्टेट का, वो चीफ सेक्रेटरी उस टाइम पे उसका चेयरमैन कर सकता है। या फिर यूनियन टेरिटरी है तो यूनियन टेरिटरी में मिनिस्टर नहीं होगा तो फिर वहाँ पर जो चीफ सेक्रेटरी है वही कर लेगा। इसके साथ क्या कर लेंगे, लेजिस्लेटिव असेंबली से दो लोगों को पकड़ लेंगे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का जो सेक्रेटरी उसे ले लेंगे। वाइल्ड लाइफ का इन्होंने क्या किया था, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, तो यहाँ पर चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को पकड़ ले आएंगे। दूसरा जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है मतलब जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का हेड कौन होता है, पीसीसीएफ। तो यहाँ पर पीसीसीएफ भी होता है। पहले यहाँ पर पीसीसीएफ लिखा गया था, बाद में उन्होंने बोला कि क्योंकि कुछ स्टेट जो है उन्होंने पीसीसीएफ से भी ऊपर की पोस्ट यानी कि डायरेक्टर जनरल इस टाइप की कुछ चीज़ नई पोस्टें मतलब उन्होंने बना दी थी, तो फिर उन्होंने बोला कि स्टेट लेवल पे जो भी तुम्हारा फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन का जो टॉप होगा, जो हेड होगा, उसे यहाँ पर डाल दिया जाएगा।
तो यहाँ पर जो बोर्ड है उसके बारे में आप देख लेते हैं कि वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड है, ये किस सेक्शन के अंडर आता है, ये आता है सेक्शन सिक्स के अंडर। ये फिर इसकी बॉडी है। ये बॉडी को ऐसा नहीं है कि आपको हर एक चीज़ को याद रखने की ज़रूरत, हाँ हाँ एक रिव्यू सा कर लो बस, आपको इतना काम हो गया कि सेक्शन सिक्स के अंडर स्टेट गवर्नमेंट ये बॉडी गठित करती है, बस ख़त्म। याद इतना ही रखना है। इसका पढ़ने का पर्पज़ ये है कि आपको ऐसा पता रहा है कि हाँ भाई यहाँ पर भी एक बहुत सारा बागड़ बिल्लों की बीस पच्चीस की इकट्ठी एक टीम बनती है और ये स्टेट लेवल पे जो वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जो भी काम करते हैं ये सब मिल के करते हैं। अब होता क्या है कि जैसे कोई भी कमेटी बनती है तो कमेटी में दो मेन लोग होते हैं, एक तो होता है चेयरमैन और दूसरा होता है सेक्रेटरी। सेक्रेटरी मतलब वो काम जो ये डे टू डे है, अब बोर्ड ने कोई डिसीजन ले लिया, चेयरमैन ने तो ये बॉडी को प्रिसाइड किया था, अब ये डिसीजन ले लिया, उस डिसीजन को ग्राउंड लेवल पे अप्लाई करवाना ये कौन करेगा, तो ये सेक्रेटरी यानी कि इसका जो जो उसको सेक्रेटरिएट यानी कि पीछे बैकग्राउंड सपोर्ट देगा वो। तो ये स्टेट पे इसका सेक्रेटरी कौन होगा, यानी कि या तो ये सी सी एफ बना देंगे चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को। तो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो इन दोनों में से किसी एक को बोल देंगे तुम इस बोर्ड के सेक्रेटरी बन जाओ। और इसके लिए ना बॉन्डेज कर रखा कि ये बोर्ड कम से कम साल में दो बार तो अपनी मीटिंग करे ही करे। तो इस टाइप के ये फ्रेमवर्क से अपनी बॉडी चलती रहती है। फिर इसका अगला चैप्टर आ जाएगा कि ये जो वाइल्ड लाइफ एनिमल्स हैं, अपने वाइल्ड एनिमल्स हैं, इनकी हंटिंग से रिलेटेड है चैप्टर थ्री। ये हंटिंग इसलिए याद रखना है क्योंकि दो साल पहले कुछ मिनिस्ट्री ने कुछ एनिमल्स थे जैसे कि रोजरा है, तो बिहार में रोजराओं का थोड़ा दिक्कत थी तो वहाँ पर उनके हंटिंग को रोका गया था, तो उससे रिलेटेड फिर मीडिया में हाई तोपा मच गई थी। तो इसलिए चैप्टर थ्री है वो वाइल्ड लाइफ की हंटिंग से रिलेटेड है। पहले क्या था कि इस एक्ट में सेक्शन याद रखने की ज़रूरत नहीं है। पहले इस एक्ट में ये बोला गया था कि किसी भी कंडीशन में जो शेड्यूल वन के एनिमल है उनको मारना रोक दिया गया था, उन्हें नहीं मार सकते हैं, लेकिन अदर के लिए एक कुछ परमिशन यानी कि लाइसेंस वगैरह मिल जाता था, उसके थ्रू आप मार सकते थे। और लाइसेंस मिल गया तो इसका मतलब ये था कि आप जो मारोगे उसका रिकॉर्ड भी मेंटेन करना होता था। लेकिन बाद में इसमें चेंज कर दिया गया और ये जो पुराने जो लाइसेंस होल्डर थे यानी कि लाइसेंस मारने के लिए जो लाइसेंस दिए जाते थे ये सब के सब ख़त्म कर दिए गए। या गेम टाइप के एनिमल थे यानी कि जैसे अपने हंटिंग नहीं ना, जैसे अफ्रीका में बहुत सारे कंट्री हंटिंग की परमिशन करते हैं, तो यहाँ पर भी बहुत सारे एनिमल की हंटिंग की परमिशन दे दी गई थी, वो सब की सब चीज़ें हटा दी गई हैं। और अब यहाँ पर बोल दिया गया है कि आप किसी भी शेड्यूल का one two three four starting के जो चार शेड्यूल हैं उनके जो एनिमल्स हैं उनको आप नहीं मार सकते, इसका इस एक्सेप्ट कोई अनफोर्सिन सर्कमस्टेंस, जैसे कि जो टाइगर है वो अदमखोर हो गया हो, उसे पकड़ के चिड़ियाघर में बंद करेंगे, लेकिन वो पकड़ने में नहीं आ रहा हो और बिल्कुल जान पे पड़ गई हो, तब लास्ट केस जब बचता है तभी उसे मार दिया जाता है। तो ऐसी केस को छोड़ करके अदरवाइज उनकी परमिशन नहीं है। तो ये हंटिंग से रिलेटेड है चैप्टर थ्री, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा।
फिर इसमें एक नया चैप्टर जोड़ दिया गया, वो है थ्री ए। क्योंकि ये जो वाइल्ड लाइफ जो एक्ट बनाया गया था, इनके दिमाग में ये भूल गए थे, तो इनने पूरा एक्ट ऐसे बना दिया जैसे कि केवल एनिमल को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, प्लांट तो इस एक्ट में आते ही नहीं है, वाइल्ड लाइफ में प्लांट आते ही नहीं है। बाद में जब इनके चक्का खुले, हो सकता है कहीं गांजा वांजा लगा रखा हो, तो बाद में जब इनने दिमाग में आया तो उन्होंने थ्री ए करके एक नया चैप्टर जोड़ दिया और इसमें लगा दिए plant, protection of specific plant. इस चीज़ को याद रखें। अब इसके अंदर क्या करेंगे, इन्होंने ये प्लांट्स जो था, जैसे यहाँ पर किसी भी एनिमल की हंटिंग नहीं कर सकते, वैसे अब इनने प्लांट ही कर रखी है कि आप जंगल से कोई भी पेड़ को ऐसी नहीं कि मुंह उठाया जंगल में चलेगा और कोई भी पेड़ को उखाड़ा के ले आए, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। आप वहाँ पर कुछ पेड़ों की परमिशन दी गई है, पेड़ों को परमिशन दी गई, खासकर जैसे रिसर्च एजुकेशन से वाली चीज़ है, तो वहाँ पर ऐसी परमिशन है कि आप जंगल में जाके उन चीज़ों को कलेक्ट कर सकते हो, या फिर संरक्षण से रिलेटेड रिलेटेड चीज़ें, जैसे ग्लोबल वार्मिंग की किसी प्लांट पे इम्पैक्ट पड़ रहा है, तो ये आपको परमिशन दे सकते हैं कि ठीक है आप वहाँ पर जंगल में जाओ, उस पेड़ की सैंपल को लेके आओ और इन पर रिसर्च करो। यहाँ पर कुछ पेड़ हैं जिनके बाहर आप फॉरेस्ट के बाहर कल्टीवेशन नहीं कर सकते, तो कल्टीवेशन को भी रोक दिया गया। इसके पीछे जो एम है वो यही है कि अक्सर क्या होता है कि ये जो जंगल है, यहाँ पर किसी का खेत है, वो यहाँ पर खेतीबाड़ी करने लगा, वो पेड़ों को लगाने लगा, मतलब ग्रो करने लगा। अब ग्रो करके जन, कहने का मतलब जैसे यहाँ पर उसने सौ के जी ग्रो किया और मार्केट में बेच के आ गया पाँच सौ के जी। जब भी पकड़ में आता है तो बोल देता है कि कौन सा है, बोला ये तो हमारे खेतों में उगा है। तो भाई खेतों में सौ उगता है, ये पाँच सौ कैसे बेच रहा है, और हमें तो सौ सौ करके लेके जाता है। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पकड़ नहीं पाता, क्योंकि ये यहाँ से रात में उखाड़ के इधर ले आता था, बाद में अपने खेत का टैग लगा करके इधर ले आता था। तो इस टाइप से उन्होंने परमिशन ही नहीं दे दी, भाई रहेगी नहीं तो बवाल ही नहीं रहेगी, ना रहे बांस ना बचे बांसुरी, वैसा चलता है इसमें। तो ये पेड़ के लिए हो गया चैप्टर थ्री ए। फिर अपना फोर्थ चैप्टर आएगा जिसके अंदर ये sanctuaries, national park, game reserve और क्लोज एरिया डिक्लेयर किए जाते थे। अब यहाँ पर जो गेम रिजर्व है इसको बाद में हटा दिया गया, तो इसको डिलीट कर देने, कट कर दो। तो अभी जो सेक्शन है उसमें स्टेट गवर्नमेंट बनाती है सेंचुरी, नेशनल पार्क और क्लोज एरिया। इसके साथ अपने जो अदर चीज़ें हैं, कम्युनिटी रिजर्व वाली जो चीज़ें हैं वो भी इसी के अंडर आ चुकी हैं। अमेंडमेंट कर दिया गया, वो उसमें अमेंडमेंट इसमें शामिल नहीं है क्योंकि आपको एक बार सिल्वीकल्चर में बता चुके हैं, तो कहाँ रिपीटेशन बार बार होता रहा है। यहाँ आपको याद रखना है कि सेक्शन 18 के अंदर स्टेट गवर्नमेंट सेंचुरी डिक्लेयर करती है, ये ध्यान रखना है।
सेक्शन 35 के under state government national park declare करती है। सेक्शन 36 पहले था, अब उसे डिलीट कर दिया गया है। 37 के under state government close area declare करती है और सेक्शन 38 के अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट सेंचुरी और नेशनल पार्क बना सकती है। तो इस टाइप का अब जैसे यहाँ पर जैसे वो जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ जैसे वहाँ पर फॉरेस्ट का बताया था, यहाँ पर अगर किसी एरिया को suppose state government sanctuary declare करती है तो किस बेस पे उसे लगता है कि यहाँ पर फ्लोरल या फोनल इंपॉर्टेंस है, जियोमॉर्फिक इंपॉर्टेंस है, जियो जियोलॉजिकल या एनवायरमेंटल इंपॉर्टेंस सिग्निफिकेंस है, उसके हिसाब से अगर वो सेंचुरी बनाती है तो फिर वही होगा कि वो एक बार वहाँ पर सेंचुरी डिक्लेयर करके नोटिफिकेशन निकाल देगी, फिर वहाँ पर जो कलेक्टर है वो उसे होल्ड करता रहेगा। पहले तो कलेक्टर वहाँ की जो प्रॉपर्टी है, लैंड एक्विजिशन से रिलेटेड मामले हैं उन्हें देखेगा, क्योंकि कलेक्टर का नाम क्या है, कलेक्टर मतलब क्या करना है, कलेक्ट कर रहा है, और कलेक्ट क्या कर रहा है, रेवेन्यू। तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे रेवेन्यू कलेक्ट करने का हेड हुआ करता था ब्रिटिश के टाइम पे, तो वो पोस्ट तब से चली आ रही। तो फिर रेवेन्यू का काम कर रहा है, मतलब लैंड से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, इशू है, किसी के लैंड राइट है, तो उन सारी चीज़ों को कौन देखेगा, कलेक्टर। एक बार कलेक्टर ने अपना काम निपटा लिया तो फिर इस पर पूरे एरिया पे जो कब्जा हो जाता है वो है चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन का। फिर किसी को अगर उस एरिया में घुसना है, परमिशन लेनी है, तो फिर बिना वाइल्ड लाइफ वार्डन की परमिशन के इंटर नहीं कर पाता है। तो यहाँ पर सेक्शन वगैरह है, उन्हें याद रख लेना। बाद में इसमें जो अपना एक अमेंडमेंट जो 92 के आसपास जो किया गया था, 1990 के आसपास जो अमेंडमेंट किया गया था, उसमें सबसे बड़ी बात ये थी कि यहाँ पर जो सेंट्रल जू है अथॉरिटी है उसको इंटर किया गया। इसके पीछे थोड़ा इशू समझ लेते हैं। ये एक्ट तो बन गया, लेकिन देश में बहुत सारे जू थे, चिड़ियाघर थे। ये चिड़ियाघर कैसे मैनेज किए जाए ये अभी तक किसी ने डिसाइड ही नहीं किया, किसी को समझ में नहीं आया कि चिड़ियाघर के को भी मैनेज करना होता है। अब बाद में जब कुछ चिड़ियाघर थे जिनको बहुत ही बुरी तरह मतलब प्राइवेट टाइप के थे, बहुत बैडली मैनेज किए जा रहे थे, उनमें बहुत सारे एनिमल डेथ हो रही थी, तो वहाँ इशू आया कि जो चिड़ियाघर के जो एनिमल हैं वो क्या स्टेट की प्रॉपर्टी नहीं है, और अगर स्टेट की प्रॉपर्टी है तो क्या स्टेट उन्हें यहाँ चिड़ियाघर वालों को मारने के लिए छोड़ रखा है। तो फिर बात किया गया कि एक काम करते हैं, एक अथॉरिटी बनाई जाती है, बनाई जाए जो जिसे इस एक्ट के थ्रू पावर दे दी जाएगी, और वो अथॉरिटी क्या करेगी, देश में जितने भी चिड़ियाघर है उनको रेगुलेट करेगी, कहाँ पर चिड़ियाघर बनना है, नहीं बनना है, एक एनिमल के लिए कितनी जगह होनी चाहिए चिड़ियाघर में, और इसके साथ साथ चिड़ियाघर बनाए किस लिए आया है, एक्स सीटू कंजर्वेशन के लिए। तो उनका ब्रीडिंग प्रोग्राम भी अगर करना है तो वो कौन करेगा, तो कौन मैनेज करेगा, तो ये सब सेंट्रल जू अथॉरिटी करेगी। अब इस अथॉरिटी का कॉन्स्टिट्यूशन है किसमें है, चैप्टर फोर ए है, और सेक्शन कौन सा है, थर्टी एट ए। तो ये कौन करेगा, देखो सेंटर का थर्टी एट है, ये ये सेंट्रल गवर्नमेंट ही करती है, स्टेट का कोई मतलब नहीं है। इसकी बॉडी में कौन होते हैं कोई लेना देना नहीं है, देख लेना पढ़ लेना तो थोड़ा इंटरेस्ट के लिए, इससे ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना याद रखो कि फोर ए सेंट्रल जो अथॉरिटी है और इसका सेक्शन है थर्टी एट ए।
फिर अपना इसमें चैप्टर फिफ्थ आ जाएगा, trade and commerce of wild animal, animal article and trophies. पुराने ज़माने में आपने देखा होगा कि राजा का महल हुआ करता था, वहाँ पर उन्होंने जैसे टाइगर को मार दिया तो उसकी खाल में भूसा भर के वो एक टैक्सीडर्मी जो मेथड है उसके थ्रू वहाँ पर वो आ, उनका वो स्टैचू सा बना के वहाँ लगा लेते थे। तो इस टाइप की जो ट्रॉफी दी जाती थी उन सबको यहाँ पर परमिशन को बैन कर दिया कि अब कोई एनिमल ट्रॉफी नहीं रख सकते, या एनिमल आर्टिकल जैसे हाथी दांत की कोई चीज़ें बिच रही हैं, खरगोश के पंजे की आपको वो, वो कुछ प्रोडक्ट बिच रहे हैं, या किसी बर्ड्स के पंखों के ना आपके पास ड्रेस कपड़े मिल रहे हैं, तो ऐसी चीज़ें जो थीं इन्हें बैन कर दिया गया। इनका जो ट्रेड है, व्यापार है या इनकी कॉमर्स है, उस सबको बैन कर दिया गया। किसके अंडर? चैप्टर फाइव के अंडर। तो आपको याद रखना है कि चैप्टर फाइव का नाम क्या है, ये सेक्शन याद रखना ज़रूरी नहीं है। लास्ट इसका चैप्टर है वो है अपना six, prevention and detection of offences. तो उन्होंने बोला कि अगर मान के चलो कोई आदमी ऑफेंस कर जाता है इस एक्ट के अंडर तो उसको कौन पकड़ेगा या उसके ऊपर एक्शन कौन लेगा। तो उन्होंने बोला कि कोई भी ऊपर का अधिकारी हो, कम से कम वो सब इंस्पेक्टर है उसके रैंक का तो हो, उससे नीचे का ना हो, वो उस पर लेकर के वो फिर एक्शन कर सकता है, उसकी पर्ची फाड़ देगा और फिर उस पर एक्शन होगा, कोर्ट केस चलता रहेगा। अभी इस एक्ट में वाइल्ड एनिमल की तो बात की गई है और शेड्यूल की बात की गई है, तो जब एक्ट ख़त्म हो जाता है तो फिर लास्ट में एक बड़ी सी लंबी सी लिस्ट बना देते हैं जिन्हें बोलते हैं शेड्यूल। तो इन्होंने इस लिस्ट में सिक्स शेड्यूल हैं। कितने हैं? सिक्स। इन सिक्स शेड्यूल के अंदर क्योंकि शेड्यूल के नाम चेंज हुए हैं तो वो अपने ज़्यादा लेना देना है नहीं, आपको बस ऐसा रख लो कि शेड्यूल कितने हैं, सिक्स। और इनमें शेड्यूल में एक टाइप्स है, जैसे मैंने आपसे बोला कि बस फर्स्ट से फोर्थ तक के जो शेड्यूल के हैं इनकी हंटिंग नहीं की जा सकती है, लेकिन फिफ्थ सिक्स के जो एनिमल हैं ये ऐसे हैं जैसे कि अपने चूहा है, अब चूहे के लिए आप मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट से परमिशन थोड़ी लोगे मारने के लिए, तो वो ऐसे फिफ्थ सिक्स में जो एनिमल पड़े हुए हैं उनको परमिशन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पहले से फोर्थ के लिए आपको परमिशन की रिक्वायरमेंट है। फिर अपना जो शेड्यूल वन आता है उसको क्योंकि बहुत ज़्यादा एनिमल शेड्यूल वन में डाल दिए गए, पहले तो कम थे, फिर बाद में ऐसा होता है कि जैसे कोई भी नया एनिमल आ रहा है सबको शेड्यूल वन में डाल दिए गए, तो बाद में तो इतना करना पड़ा कि इनकी लिस्ट बना दी गई, तो part one, part two, part three, part four ऐसे करके कर दी गए। याद रखना ज़रूरी नहीं है, बस ये समझ लेना कि इसमें मैमल, एम्फीबिया, बर्ड्स, कृषि, कहने का मतलब यह है, एक तो याद रखना है कि कितने शेड्यूल हैं, शेड्यूल कितने हैं, छः। कौन से शेड्यूल के अंदर कौन सा एनिमल है याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, दिमाग का दही हो जाएगा, बिल्कुल याद नहीं रखना है। जो आईसीआर का एग्ज़ाम दे रहा है वो याद रख लें, स्टेट एशिया वालों को बिल्कुल याद नहीं रखना है कि कौन से शेड्यूल के अंदर कौन सा एनिमल है, बस इतना याद रखो कि छः शेड्यूल है, खत्म का। अब इसकी शुरुआत होती है अपने क्वेश्चन की। तो वाइल्ड लाइफ जो एक्ट है इस पर अपन तीन टाइप से क्वेश्चन को डिवाइड करते हैं। एक तो वो है जो एक्ट से जनरल रिलेटेड सीधी सीधी सी बातें की गई हैं। दूसरा सेक्शन में अपन डिवाइड कर लेते हैं जो उसके जो सेक्शन है या चैप्टर है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन को। और तीसरा जो पार्ट बनाएंगे क्वेश्चन का वो ये जो शेड्यूल है उन पर क्वेश्चन कुछ आए हुए हैं, उनको देख लेंगे। तो पहला पार्ट देख लेते हैं जो जनरल क्वेश्चन है कि जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है वो कब आया, 72 में। यहाँ पर पूछा गया कि provision of wild life protection act, ये महाराष्ट्र वालों ने पूछ लिया कि इसके कौन कौन से प्रोविजन है कि भाई ये provision hunting of bird and animal, बोला जो बर्ड्स और एनिमल है उनकी शिकार है उसको रोकता है, तो बिल्कुल सही बात है। Provision to prevention of wild life and environment, भाई इन्वायरमेंट का इससे क्या लेना देना है। Protection of sanctuary and national park, तो ये भी बात भी सही है। तो इसका अपना आंसर आ गया ए एंड सी, कोई है इसमें क्या आंसर? अब भाई यहाँ पर कुछ नहीं बन रहा है तो अपन ऑल लगा के आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर इन्वायरमेंट तो वैसे नहीं है, लेकिन वहाँ पर एक जो सेंचुरी डिक्लेयर किए जाते हैं तो वहाँ पर भी एक पॉइंट था इन्वायरमेंट का कि अगर कोई एरिया है जो इन्वायरमेंटल इंपॉर्टेंस के लिए है तो उसे सेंचुरी डिक्लेयर किया जा सकता है। तो इस टाइप से फिर अपना आंसर दिया जाएगा। इसमें और भी वही क्वेश्चन है, इन्हें पढ़ लेना, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। इनमें वही चीज़ें देख लो कि क्या है। अब जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन, ये आईसीआर का क्वेश्चन है, आईसीआर का है, आईसीएआर 2019 का। इन्होंने ये पूछा था कि कौन सा है नॉट, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंदर अपन क्या क्या बनाते हैं और कौन सा नहीं बनाया जाता। तो देखो नेशनल पार्क बनाते हैं, community, community reserve, conservation reserve वगैरह ये भी रहती हैं। बस वहाँ पर ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये नहीं बनता है। बायोस्फीयर रिजर्व बिल्कुल अलग ही चीज़ है, ठीक है। वो यूनेस्को का प्रोग्राम था उसके अंडर डिक्लेयर, इसका कोई लीगलिटी नहीं है बायोस्फीयर रिजर्व की। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है उन्हें आप एक एक करके कर लें, अगर इनमें कहीं दिक्कत आती है तो आप चैनल पर एक बार पूछ लें। ये क्वेश्चन के बाद फिर अपने आएंगे सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन। तो जब आप वहाँ पर आप उनने जो सेक्शन डिस्कस किए हैं तो यहाँ पर जनरली सब चीज़ें आ जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर पूछा है चैप्टर थर्ड जो है वाइल्ड लाइफ का, उसका नाम क्या है, तो हंटिंग ऑफ वाइल्ड लाइफ। फिर यहाँ पर आएगा chapter four B, four B किससे है, प्लांट से जुड़ा, वो सेंट्रल जू अथॉरिटी से शायद। तो इस चीज़ को देख लेना कि कौन सा चैप्टर किससे रिलेटेड है। सेक्शन के क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, नेशनल पार्क किसके अंडर डिक्लेयर किया जाता है, किस सेक्शन के अंडर है, या डिक्लेयर नेशनल पार्क। फिर यहाँ पर trade and commerce of wild animal, तो ये किस सेक्शन के अंडर क्या किया जा रहा है, तो ये सेक्शन वाला जो पार्ट है उसकी रट्टा मारना है। यहाँ पर देखो वर्मिन आर, जैसे वर्मिन आर पेस्ट और nuisance animal which schedule of wild life act, ये जो शेड्यूल वाले क्वेश्चन है ये वैसे बीच में कहाँ से आ गई है, स्लाइड गलत से गलती से बीच में आ गई। ये शेड्यूल वाले जो क्वेश्चन है, जैसे एक तो इनने पूछा है कि कितने शेड्यूल है, तो आपको मालूम है कि टोटल सिक्स शेड्यूल है। फिर इन्होंने इस टाइप के जो पूछे हैं कि list of endangered plant, endangered plant की जो लिस्ट है वो एक्चुअली शेड्यूल वन में है, बस ये कॉमन सी बात है। इसके अलावा ये जितने भी चीज़ें हैं कि जैसे कि वर्मिन है वो किस लिस्ट में आते हैं, या फिर अदर जो लिस्ट है ये एक्ट को छोड़ के इनमें से देख लेना कोई अगर कोई वो है। स्लाइड थोड़ी गड़बड़ हो गई यहाँ पर। यहाँ पर एक्चुअल में शेड्यूल क्या है कि टोटल शेड्यूल कितने हैं, कौन से शेड्यूल शेड्यूल के अंदर कौन सा एनिमल है, ये चीज़ें याद रखना नहीं है। जैसे मैंने बोला ना कि कौन से शेड्यूल के अंदर कौन सा एनिमल है, क्योंकि ये बहुत सारे एनिमल है, दिमाग का दही हो जाता है, तो इसे छोड़ दो, बस इतना याद रख लो कि टोटल कितने शेड्यूल है, सिक्स। हाँ मैंने ये गलत लगा दिया, इसका सिक्स है। क्वेश्चन कर लो, अगर कहीं दिक्कत आती तो आप बिल्कुल पूछ लेना। शेड्यूल में आपको डिफ़िकल्टी मतलब ये नहीं रखना है कौन सा है, तो ये शेड्यूल एक जस्ट देखने के लिए है और इससे ज़्यादा नहीं। ये क्वेश्चन किसे याद रखना है, आईसीआर वाला वो याद रख सकता है, स्टेट वालों को याद रखने की ज़रूरत नहीं है शेड्यूल में कि कौन से शेड्यूल में कौन सा एनिमल है। बस कॉमन सी चीज़ है कि सिक्स शेड्यूल है, ख़त्म काम। और ज़्यादातर जो प्रोटेक्शन है, जो जितने भी अपने प्रोजेक्ट चल रहा है, जो इंडेंजर्ड हैं, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल हो, सब के सब शेड्यूल वन में पड़े हुए हैं। एक कुछ कॉमन सी बात आ जाती है, ये अपने एक्ट से थोड़ा बाहर की बात है। एक तो आता है अपने जो नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उनके जो चारों तरफ एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर की जाती है। तो ये इको सेंसिटिव जोन किसके अंडर की जाती है, national park wild life sanctuary मतलब Forest act के अंडर की जाती है, या वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंडर की जाती है, इन्वायरमेंटल एक्ट के अंडर की जाती है। तो ये अक्सर लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है क्योंकि ये national park wild life sanctuary बनाई जाती है वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंडर, लेकिन ये जो इको सेंसिटिव जोन है ये इन्वायरमेंटल एक्ट के अंडर होती है। इस चीज़ को ध्यान रखा जाए। ये यूपीएससी में भी पूछा जा चुका है और ये शायद आसाम का पेपर है, ये भी आसाम एसीएफ का क्वेश्चन है, जिसमें ये पूछा गया था कि एक्चुअल में अपने जो संविधान है उसका आर्टिकल शायद 48 ए है, कंफर्म नहीं है बट देखना पड़ेगा इसका। ये डीपीएसपी का पार्ट है जिसमें ये बोल दिया गया है कि आपको फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना है। फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो है फिफ्टी वन ए, फिफ्टी वन ए के अंडर फंडामेंटल ड्यूटी, तो इसका नहीं पूछा गया है, वो भी पूछ लेते हैं कई बार, लेकिन वो यहाँ पर याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने ये डीपीएसपी का सीधा पूछा था, तो डीपीएसपी में शायद ये फोर्टी वन ए के अंडर पूछा गया है। ये ये वाइल्ड लाइफ और उसको कंट्री को प्रोटेक्ट करने का मतलब फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के बारे में बात की गई, तो उसे देख लेना। इस पार्ट में अगर कहीं आपको डिस्कशन रह गया है, मतलब कोई कन्फ्यूजन रह गया है, तो आप पूछ सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन है उन्हें करो, अगर कोई किसी में कन्फ्यूजन है या जिसका आपको प्रॉपरली आंसर नहीं आ पा रहा है तो अपना व्हाट्सअप ग्रुप ही है, वहाँ पर बिल्कुल पूछ लो उन्हें।